गुड मॉर्निंग एवरीवन आज है ट्वेंटी सिक्स जुलाई 2023 और डे है वेंसडे। बीएड की जो वो एक नई नोटिफिकेशन जो वो सामने आई है, जिसमें जो वो हम लोग आज डिस्कस करेंगे कि बीएड की काउंसलिंग जो वो क्यों इसकी जो प्रवेश प्रक्रिया है वो जो वो क्यों रुकी हुई है। और साथ ही बात करेंगे कि क्या काउंसलिंग जो वो अब एक साथ ही होगी, जैसे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला, धर्मशाला और हमारे जो Mandi विश्वविद्यालय, उसने जो भी शेड्यूल जो वो ट्वेंटी तारीख को जो वो ट्वेंटी जुलाई को ही जारी कर दिया था, क्या वो वापस ले लिया जाएगा, उसकी भी हम लोग जो वो यहाँ पे बात करेंगे। और साथ ही जो वो एक और न्यूज़ है यहाँ पे कि आईआईटी Mandi में शुरू होगा integrated management कोर्स। तो ये जो वो पहला ही ऐसा कोर्स है। देखिए हमारे भारत में जो वो ट्वेंटी थ्री आईआईटी में से जो वो एक कोर्स जो वो किसी भी अभी तक जो वो आईआईटी में नहीं है, इसलिए जो वो ये न्यूज़ जो वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लेकिन पहले देखते हैं B.Ed की जो वो यहाँ पे जो प्रक्रिया है वो जो वो क्यों रुकी हुई है। यहाँ पे लिखा है सरकार ने रोस्टर नहीं किया जारी, B.Ed की 8000 सीटों पर प्रवेश प्रक्रिया जो वो रुकी हुई है। अब यहाँ पे देखिए एक और यहाँ पे लिखा है कि अब दोनों विश्वविद्यालय से संबंध B.Ed कॉलेजों के लिए करवानी पड़ेगी संयुक्त काउंसलिंग। मतलब कि अब जो वो हो सकता है कि दोनों की काउंसलिंग जो वो एक साथ ही हो। और आगे लिखा है कि हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला और सरदार पटेल विश्वविद्यालय Mandi से B.Ed कॉलेजों के लिए एक जुलाई को आयोजित संयुक्त प्रवेश परीक्षा का परिणाम घोषित के बाद जो आगे की प्रक्रिया जो वो अटक गई है। पंद्रह जुलाई को जो आपको पता है कि परिणाम जो वो निकल चुका है और अब तक श्रेणीवार मेरिट सूची जो वो अभी तक जारी नहीं कर पाया है और इसी वजह से जो वो आगे का जो रोस्टर है वो जो वो जारी नहीं हो पाया है। यहाँ पे लिखा है दरअसल S S C, S T, O B C और सामान्य वर्ग के लिए कितनी सीटें आवंटित की जानी है यह सरकार तय करती है, इसलिए रोस्टर आने के बाद ही एच पी यू श्रेणीवार मेरिट जारी कर पाएगा और प्रवेश के लिए काउंसलिंग सीट आवंटन की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। इसका मतलब है कि यहाँ पे देखिए लिखा है, फिर से पढ़ते हैं इसको, S C, S T, O B C सामान्य वर्ग के लिए कितनी सीटें आवंटित की जानी है और जो वो सरकार तय करती है, इसलिए जो वो रोस्टर के बाद ही एच पी यू जो वो श्रेणीवार मेरिट लिस्ट जारी करता है। इसका मतलब है कि यहाँ पे जो वो सरकार की ही थोड़ी सी प्रॉब्लम है, आगे जो वो तभी इसकी प्रक्रिया जो वो आगे बढ़ेगी। आगे लिखा है B.Ed प्रवेश प्रक्रिया प्रक्रिया में उपस्थित सभी को जो वो बेसब्री से जो वो इसका इंतजार है, ऐसा जो वो यहाँ पे लिखा है। और आगे लिखा है कि 20 जुलाई को जो वो B.Ed कॉलेजों के प्रवेश के लिए काउंसलिंग आमंत्रित किए गए थे। अच्छा, ये जो Mandi की बात हो रही है यहाँ पे। और एचपीयू के प्रति कुलपति प्रोफेसर राजेंद्र मेहता के अनुसार जो अधिष्ठाता अध्ययन प्रोफेसर वी के शिवराम ने Mandi विवि की प्रति कुलपति प्रोफेसर अनुपमा सिंह से सरकार से रोस्टर आने और श्रेणीवार मेरिट जारी होने के बाद जो वो संयुक्त B.Ed counselling आयोजित के लिए जाने आयोजित किए जाने को लेकर जो वो चर्चा की है। हालांकि देखिए 20 जुलाई को जो जो भी शेड्यूल जो जारी कर दिया है आप सभी ने देख लिया होगा, लेकिन ये बोल रहा है कि अभी तक वो उसको वापस नहीं लिया गया है। और बीबी को अधिष्ठाता प्रोफेसर वी के शिवराम ने कहा कि सरकार के रोस्टर का इंतजार है, एचपी उसके बाद मेरिट सूची जो वो जारी करेगा। दोनों बीबी से संबंध कॉलेजों के लिए संयुक्त रूप से काउंसलिंग आयोजित करने पर जो सहमति बनी है। इसका मतलब है कि आपकी जो काउंसलिंग है अब जो वो संयुक्त होगी, दोनों की एक साथ ही होगी।
ठीक है, एचपीयू ने जो वो सेवेंटी फाइव बी एड कॉलेजों के करीब आठ हज़ार सीटों के लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित की थी, तो संयुक्त काउंसलिंग की प्रक्रिया भी वीवी करने को तैयार है। जैसे ही रोस्टर जारी होगा, Mandi विवि की सहमति से काउंसलिंग का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। और साथ ही जो वो जो हमारी आज की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये है कि आईआईटी Mandi में शुरू होगा इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट कोर्स। देखिए यहाँ पे लिखा भी है कि आईआईटी Mandi में पहली बार इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट कोर्स जो किया जा रहा है। देश भर में जो वो ट्वेंटी थ्री चल रहा है, ट्वेंटी थ्री आईआईटी में जो ये पहला ही, अभी तक किसी में भी ऐसा कोर्स नहीं है। पाँच साल के कोर्स को अगर कोई तीन और चार साल भी करेगा तो उसको कोई ना कोई डिग्री मिल जाएगी। ये जो इस टाइप का जो कोर्स है। देखिए यहाँ पे लिखा है कि तीन साल कोई करेगा तो बीबीए की डिग्री मिल जाएगी, चार साल कोई करेगा तो बीबीए ऑनर्स की मिल जाएगी, पाँच साल का कंप्लीट करेगा तो इंटीग्रेटेड कोर्स में जो मास्टर डिग्री मिल जाएगी। और आईआईटी के निदेशक प्रोफेसर लक्ष्मी धर बेहरा ने बताया है कि संस्थान की ओर से कोर्स की रूपरेखा जो बनाई जा रही है, इसे कौन कर सकता है और योग्यता क्या होगी, किसी तरह से चयन होगा, फीस क्या रहेगी, इस पर जो वो काम चल रहा है। कोर्स करने से युवाओं के लिए रोजगार दरवाजे खुलेंगे। तो ये थी हमारी आज की बेस्ट सॉरी इम्पोर्टेंट न्यूज़। तो जल्दी ही जैसे ही B.Ed की कोई नई जो वो नोटिफिकेशन मिलेगी तो हम लोग जो उसको डिस्कस करेंगे। Thank you and have a great day.